शिक्षक साथियों नमस्कार। इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि आप अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से ही किस प्रकार से Udise plus data 2021-22 को बड़ी आसानी के साथ फिलअप कर सकते हैं। इसमें कहीं पर भी कोई कठिनाई नहीं है, बड़ी आसानी के साथ पूरी जानकारी को आप फिलअप कर सकते हैं। इसका स्टेप क्या होगा, अर्थात आप शुरुआत कैसे करें, तैयारी किस प्रकार से करें, इस पर पहले बात कर लेते हैं। देखिए, पहले भी आप जो है यू डाइस प्लस डाटा भरते थे, पहले आप ऑफलाइन अर्थात पेपर में भरते थे, लेकिन पिछले कुछ वर्षों से इसकी जानकारी को ऑनलाइन एंट्री करने के लिए कहा जा रहा है। ऑनलाइन एंट्री करने में कुछ नए टूल्स का यूज़ करते हैं, अर्थात मोबाइल के फंक्शन का यूज़ करते हैं। तो वो फंक्शन क्या होगा इसको भी बताएंगे। तो सबसे पहले आप एक काम करना, इस साल जो यू डाइस डाटा आपको फिलअप करना है उसका आप पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना। पीडीएफ को डाउनलोड करने के पश्चात उस पर जितनी भी जानकारी है उसको आप पहले भर लीजिए, ऑफलाइन भर लीजिए। आप चाहे तो पीडीएफ को प्रिंट आउट करवा सकते हैं और पीडीएफ जो है आपको आपके संकुल समन्वयक सर के माध्यम से प्राप्त हो चुके होंगे, और यदि नहीं मिले होंगे तो आप इस वेबसाइट के माध्यम से भी डाउनलोड कर सकते हैं। किस प्रकार से डाउनलोड करेंगे अभी बताएंगे, ठीक है। अब आपने पीडीएफ को डाउनलोड कर लिया, पीडीएफ के जानकारी को अपडेट कर दिए, तो अपडेट करने के पश्चात आप ऑनलाइन एंट्री करने की प्रक्रिया को शुरू कीजिएगा। इससे आपको कहीं पर कोई परेशानी नहीं होगा। तो अब ऑनलाइन प्रक्रिया की शुरुआत करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल पर गूगल क्रोम को ओपन कीजिएगा। ओपन करने के पश्चात यहाँ पर पहुँचेंगे तो सर्च करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर जो टाइप करने का ऑप्शन आता है उसमें से आप टाइप करेंगे यू डाइस. तो यू डाइस के लिए यू डी जैसे लिखते हैं, आप देखेंगे सजेशन पर यू डाइस प्लस आ गया। तो यहाँ पर देखेंगे यू डाइस प्लस बस को नहीं देखेंगे, उसके नीचे में जो U dice plus dot G O V dot in लिखा हुआ है, तो इस वेबसाइट को विशेष रूप से ध्यान दे करके इसी को क्लिक करना है। क्लिक करने के पश्चात आप यहाँ पर पहुँचेंगे। यहाँ पहुँचने के पश्चात यहाँ देख सकते हैं लॉगिन का जो ऑप्शन है इसे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद छोटा सा पेज और ओपन होता है जिसमें देखेंगे 2021-22 लिखा हुआ है। उसके नीचे सिलेक्ट स्टेट है, तो यहाँ से सिलेक्ट स्टेट को आप टच करेंगे। टच करने के पश्चात अलग-अलग स्टेट का नाम सामने आएगा, जिसमें से आप अपने स्टेट का नाम को चयन कर लीजिएगा। जैसे कि हम छत्तीसगढ़ से हैं तो छत्तीसगढ़ का चयन करते हैं, आप अपने अनुसार से राज्य का चयन कर लीजिएगा। फिर यहाँ पर जो गो का ऑप्शन आ रहा है इसे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात इस पेज पर पहुँचेंगे। तो सबसे पहला काम ये करना, यहाँ पहुँचने के पश्चात यहाँ पर जो तीन डॉट बने हुए हैं इसे आप क्लिक करना। क्लिक करने के पश्चात नीचे में देखेंगे यहाँ पर डेस्कटॉप साइट लिखा हुआ है, तो इसे आप क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक कर दिए, अब इस पेज पर पहुँच गए जहाँ पर आपको यूज़र नेम और पासवर्ड को फिलअप करना है। तो यूज़र नेम आपके स्कूल का डाइस कोड है और पासवर्ड आपको ज्ञात है। यदि पासवर्ड भूल गए हैं तो हमने इसके लिए भी एक वीडियो बताया बनाया है जिसमें बताया गया है कि किस प्रकार से आप अपने पासवर्ड को प्राप्त कर सकते हैं। वो वीडियो जो है इसके आई बटन पर आपको मिल जाएगा। यहाँ पर यूज़र नेम और पासवर्ड और कैप्चा कोड को मैं फिलअप करके लॉगिन हो रहा हूँ, ठीक है। लॉगिन करने के पश्चात आप इस पेज पर पहुँचेंगे। तो यहाँ पर इस पेज का जो फीचर है इस पर पहले बात कर लेते हैं, फिर आगे की प्रक्रिया पर पहुँचेंगे। देखिए यहाँ पर सबसे ऊपर में इस जगह पर जो है आपका एड्रेस बताया गया है, ठीक है, इस वेबसाइट के माध्यम से। उसके पश्चात यहाँ पर देखेंगे चार अलग-अलग ऑप्शन हैं। तो चार ऑप्शन में से देखेंगे जो तीसरा जो ऑप्शन है डाउनलोड प्री फिल्ड DCF, तो इसको जब आप क्लिक करेंगे तो मैंने जिस पीडीएफ की बात कहा वो पीडीएफ यहाँ से ओपन हो जाएगा। जैसे हम डाउनलोड करके दिखा रहे हैं, इसको आप क्लिक करते हैं तो आपका जो स्कूल का है इस साल जो जानकारी भराई जानी है उसका फॉर्मेट ओपन हो जाएगा। ये इंग्लिश में ओपन होगा, इंग्लिश में फॉर्मेट है, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे जो जो जानकारी आपको फिलअप करना है उसका पूरा फॉर्मेट यहाँ पर आ गया। आप इसको प्रिंट आउट करवा करके इसमें पूरी जानकारी को फिलअप कर सकते हैं, फिर बड़ी आसानी के साथ आप ऑनलाइन प्रविष्टि कर सकते हैं, ठीक है। ये सारी जानकारी आपके स्कूल के अनुरूप रहेगा, ठीक है। अब हम चलते हैं वापस ऑनलाइन की ओर। तो यहाँ पर पहुँचने के पश्चात ऑनलाइन फिलअप करने के लिए देखेंगे यहाँ पर click here to open DCF to fill the data लिखा हुआ है, इसे आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के पश्चात पेज रिफ्रेश होगा। यहाँ पर जो ओके का ऑप्शन आ रहा है उसे आप ओके कर दीजिएगा। अब देखेंगे यहाँ पर जो स्थिति है उसको पढ़ने से पहले यहाँ पर जो सिलेक्ट लैंग्वेज है उसका चयन कर लीजिएगा कि आप इसको किस प्रकार से भरना चाहते हैं, इंग्लिश में भरना चाहते हैं कि हिंदी में भरना चाहते हैं। यदि आप इंग्लिश में भरना चाहते हैं तो कहीं पर कोई चेंजेस करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन यदि आप हिंदी में भरना चाहते हैं तो सेलेक्ट लैंग्वेज के नीचे जो इंग्लिश लिखा हुआ है इसे टच करेंगे तो यहाँ पर हिंदी का जो ऑप्शन आता है उसे आप क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के पश्चात पूरा पेज हिंदी में आ गया, आप देख सकते हैं। अब इसके बारे में समझते हैं। यहाँ पर जो पट्टी दिखाई दे रही है इसमें अलग-अलग नंबर दिया गया है। ये वास्तव में खंड है, अर्थात इस खंड में इतनी जानकारी है। जैसे जैसे आप उसके पास कर्सर को या फिंगर को लेकर जाएंगे उसके बारे में बताया जाता है कि ये क्या चीज़ है, ठीक है। अब उसके पश्चात यहाँ पर देख सकते हैं स्थिति लिखा हुआ है, प्रमाणिक नहीं है और यहाँ पर शुरू नहीं हुआ है। तो ये जो है प्रमाणित नहीं है, प्रमाणीकरण के पश्चात ये प्रमाणित लिखाएगा, लेकिन शुरू नहीं हुआ इसका मतलब अभी तक आपने शुरुआत नहीं किए हैं। तो पहला काम तो आप इसको शुरुआत कर लीजिएगा। शुरुआत करने के लिए यहाँ पर देखेंगे जो पहला नंबर में कॉलम है उसमें देखेंगे क्रमांक एक लिखा हुआ है, उसके बाजू में DCF क्रमांक है 1.1 से 1.9। तो इसे आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक जैसे ही करते हैं वो पेज ओपन होगा। अब इसमें जो जानकारी उसको आप केवल अध्ययन कीजिएगा, अर्थात इसमें सही है कि नहीं है, क्योंकि यहाँ पर यदि किसी प्रकार का मिस्टेक है तो उसका संशोधन आपके लेवल पर नहीं होगा, अर्थात आप अपने मोबाइल के फ़ोन के माध्यम से नहीं कर पाएंगे। इसके लिए ब्लॉक एमआईएस अर्थात ब्लॉक ऑफिस में जो कर्मचारी नियुक्त किए गए हैं उसके माध्यम से होगा। तो उसके बाद यहाँ पर आप जो है पूरा रीड कर लीजिएगा। रीड करने के पश्चात आपको लगता है कि कहीं पर कोई मिस्टेक नहीं है तो यहाँ पर अगला को क्लिक करेंगे। अगला को जैसे ही क्लिक करते हैं आप देखेंगे ये वाला पेज सामने आता है।
अब ये वाला पेज सामने आता है, चूँकि मैंने इसमें कुछ जानकारी को एडिट कर दिया है इसलिए एक पॉपअप विंडो ओपन नहीं हुआ। जब आप पॉपअप विंडो को ओपन करेंगे तो उसके पश्चात होगा ये कि अपडेट करे का एक ऑप्शन आता है। तो अपडेट करेंगे तो उसमें आपके स्कूल का हेडमास्टर का पूरा विवरण सामने आ जाता है, उसमें आप जानकारी को फिलअप करेंगे। जानकारी को फिलअप करने के पश्चात जमा करें को क्लिक करने के पश्चात आप यहाँ पर पहुँचेंगे। अब यहाँ पहुँचने के पश्चात आप पूरी जानकारी को एक बार पढ़ लीजिएगा कि कौन-कौन सी जानकारी आपको फिलअप करना है। आपके पास पीडीएफ है, पीडीएफ में आपने जो पेन से मार्किंग किए हैं, है ना, प्रिंट आउट लेकर के, तो जहाँ जहाँ मार्किंग किए हैं उसी को आपको यहाँ पर भरना है। बाकी को भी पढ़ लीजिएगा, कोई भी कॉलम को आप छोड़िएगा मत पढ़ने के लिए। अर्थात आप अपने स्कूल के अनुसार से पूरी जानकारी को फिलअप करेंगे। जानकारी फिलअप करने के बाद जो मेन पॉइंट है इसको समझिए, ये क्या-क्या चीज़ है। ये नीचे में आता है, तो नीचे में तीन ऑप्शन आते हैं, जमा करें, जमा करें और अगला और अगला। तो तीनों ऑप्शन के बारे में समझते हैं कि इसको कब प्रयोग करना है। तो देखिए, जब भी कोई जानकारी को फिलअप करते हैं तो उसको आपको सेव करना चाहिए। तो सेव करने के लिए यहाँ पर जमा करें को क्लिक करेंगे। जैसे जमा करें को क्लिक करेंगे, आपने जो भी जानकारी इसमें फिलअप किए हैं वो सभी जो है सेव हो जाएगा। अब मान लीजिए कि आप इसको एक बार में नहीं भरना चाहते क्योंकि बहुत सारी जानकारी है, वन सीटिंग में नहीं हो पाएगा, तो आप इसको जो है स्टेप बाय स्टेप भरना चाहते हैं, अर्थात अभी कुछ देर भर लिए, उसके बाद कुछ देर बाद और भरेंगे। तो इसके लिए आप जमा करें को क्लिक करेंगे और बाहर आ जाएंगे। उसके बाद जब भी आपको भरना हो तो उसी प्रकार से आपको पेज पर जाना है, लॉगिन करना है और यहाँ पर जानकारी भरना है। लेकिन आप पूरी तैयारी से बैठे हो और पूरी जानकारी को एक साथ फिलअप करना चाहते हैं तो जमा करें और अगला को क्लिक करेंगे। अगला को जैसे ही क्लिक करते हैं, जमा करें और अगला को, तो जो जानकारी आपने भरा है वो सेव हो जाएगा और अगले पेज पर आप पहुंच जाएंगे। लेकिन अभी आप यह देखना चाहते हैं कि कौन-कौन सी जानकारी आपको भरना है और कोई प्रविष्टि आपने नहीं की है, तो केवल आप अगला को क्लिक कर दीजिएगा, अगला पेज इस प्रकार से आपके सामने आ जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार से हर पेज में देखेंगे यही सब ऑप्शन है। तो यही काम आपको हर पेज में करना है। जो जो जानकारी आती जाती है उसको फिलअप करते जाना है। फिलअप करते जाने के पश्चात जमा करें और अगला को क्लिक करते जाना है। जैसे जैसे आप फिलअप करते जाएंगे, होगा ये कि यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर देखेंगे जो शुरू नहीं हुआ है ये लिखा हुआ है, इसके जगह में पूर्ण हो गया लिखाएगा। ठीक है, जब आप जमा करेंगे तो पूर्ण हो गया लिखाएंगे। इसी प्रकार से पूरी जानकारी आप यहाँ पर भरेंगे, एक एक स्टेप को। एक एक स्टेप भरने के पश्चात जब यहाँ पर पूरा भरा जाएगा तो यहाँ पर स्कूल रिपोर्ट जो डाउनलोड करने का ऑप्शन है वो ओपन होगा और प्रमाणीकरण का ऑप्शन ओपन होगा। तो जब ओपन होगा तो उसके बारे में अलग से वीडियो बताएंगे। अभी जो है आप इसमें यू डाइस प्लस डाटा को इसी प्रकार से फिलअप कीजिएगा, कहीं पर कोई आपको परेशानी नहीं होगी। हल्का सा कहीं से भी डाउट होता है तो आप अवश्य कमेंट कीजिएगा। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और जुड़े रहिएगा Ujjwal Lakshya 2.0 से। नमस्कार।